Hello super parents, welcome back to my channel again. I am Debasmita ma'am और आज मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट concept और वो है THIS और THAT का concept. THIS और THAT को बच्चों को अच्छे से समझाने के लिए और बहुत ही क्लियरली समझाने के लिए और जल्दी समझाने के लिए हम क्या-क्या कर सकते हैं और कैसे उनको समझाएंगे, ये चीज़ आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। बच्चों को THIS और THAT का concept सिखाने के लिए सबसे पहला स्टेप है आप बच्चों को मीनिंग बताइए। THIS का मीनिंग क्या होता है और THAT का मीनिंग क्या होता है, ये पहले बच्चों को पता होना बहुत ज़रूरी है। THIS हम तब यूज़ करते हैं जब कोई भी ऑब्जेक्ट हमारे पास हो और THAT हम तब यूज़ करते हैं जब कोई भी ऑब्जेक्ट हमारे से थोड़ा दूर हो या फिर काफ़ी दूर हो। ठीक है, तो THIS को और THAT को हम समझाने के लिए पहले ऐसा एक वर्कशीट बना लेंगे, एक प्राइमरी ऑब्जेक्ट जैसा एक वर्कशीट बना लेंगे। ठीक है, उस वर्कशीट में देखिए मैंने जैसा बनाया हुआ है आपको वैसे ही बनानी है। जैसे कि एक डैश बनाएंगे और उसके पास बाद इज अ फ्लावर, और फ्लावर को मैंने डैश के बिल्कुल पास ड्रॉ कर दिया है। वैसे ही डैश इज अ बॉल, देखिए डैश से थोड़ा दूर मैंने इस बॉल को ड्रॉ किया हुआ है। वैसे ही कार को मैंने थोड़ा दूर ड्रॉ किया हुआ है, कप को पास, बैट को थोड़ा दूर और अम्ब्रेला को थोड़ा पास ड्रॉ किया हुआ है। ठीक है, ऐसे ही हम डैश को बेस करके बच्चों को सिखाएंगे। हम क्या बताएंगे उनको, हम बताएंगे बेटा डैश को देखो, अगर डैश के बहुत ही पास ऑब्जेक्ट बना हुआ है तो हम THIS लिखेंगे, क्योंकि पास वाले ऑब्जेक्ट को हम THIS से बोलते हैं, THIS से समझाते हैं। और अगर डैश से काफी दूर है कोई ऑब्जेक्ट तो हम यहाँ पे लिखेंगे THAT, क्योंकि दूर वाले ऑब्जेक्ट को हम डैश THAT से समझाते हैं। ठीक है, जैसे कि अगर यहाँ पे फ्लावर है और डैश के बहुत ही पास बना हुआ है तो हम इसमें लिखेंगे THIS. और अगर डैश इज अ बॉल इस सेंटेंस में डैश से काफी दूर बना हुआ है ये बॉल, तो हम यहाँ पे लिखेंगे THAT, क्योंकि कोई भी ऑब्जेक्ट अगर दूर बना हुआ होता है, अगर दूर है वो हमसे, तो वो हो जाएगा THAT. वैसे ही अगर कार को देखेंगे, कार डैश से दूर बना हुआ है तो यहाँ पे लिखेंगे THAT. और कप डैश से डैश के पास बना हुआ है, इसीलिए हम यहाँ पे लिखेंगे THIS.
इसी तरीके से dash is a bat, but bat कहाँ पे बना हुआ है? डैश से काफी दूर बना हुआ है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे? दैट, क्योंकि दूर वाले ऑब्जेक्ट को दैट बोलते हैं। और पास, देखिए अम्ब्रेला डैश के बहुत ही पास बना हुआ है, तो इसीलिए हम इसमें लिखेंगे दिस। इस तरीके से बहुत ही आसानी से हम बच्चों को प्राइमरी कॉन्सेप्ट दे सकते हैं दिस और दैट का। दिस और दैट समझाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत आपको नहीं करनी पड़ेगी। ऐसा एक सिंपल वर्कशीट बना लीजिए और उसी से आप बच्चों को क्लियरली समझा सकते हैं कि हम दिस और दैट कब और कहाँ बिठाते हैं। पास वाले ऑब्जेक्ट को दिस करेंगे और दूर वाले ऑब्जेक्ट को, डैश से दूर वाले ऑब्जेक्ट को दैट करेंगे। बहुत ही आसानी से हम बच्चों को ये चीज़ सिखा सकते हैं। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा ये आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में मुझे बोलिए और इसके साथ साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिए। Thank you viewers for your support. Thank you so much. Bye bye.